दिल में है धड़कन, धड़कन में प्यार, जीवन में पाओ, तुम खुशियां हजार नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त, आपकी लाइफ कोच रंजिना महेश्वरी आज हम एक ऐसे विशेश टॉपिक पर बात करेंगे, जो आप सभी पत्नियों के लिए बहुत कारगर साबित होने वाला है आज का हमारा विशे रहेगा, How to impress your husband मैं आपको ऐसे साथ सीक्रेट बताने जा रही हूँ, जिनसे आप अपने पती को बहुत अच्छे सा इंप्रेस कर सकती है जब भी आप उनके सामने आए, मुस्कुराते हुए सामने आए आप मुझे एक बात बताएं, क्या कभी कोई मुस्कुराता हुए चेहरा लेकर आपके सामने आए तो आप उससे गुस्सा करेंगे, नहीं करेंगे आप अपनी परेशानियों को भूल जाएंगे तो ठीक वैसे ही, जब भी आप अपने पती के सामने आएं हमेशा मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ आएं इससे वो अपनी सभी परेशानियों को भूल जाएंगे और उनका गुस्सा दूर हो जाएगा दिल में है धड़कन, धड़कन में प्यार जीवन में पाओ, तुम खुशियां हजार जब भी वो घर से बाहर जाएं या घर पर आएं तो हमेशा ध्यान रखें कि आप उनके लिए अवेलेबल रहें जब वो अपने ओफिस के लिए तयार हो रहे हैं तो उनकी जरुवत की सभी चीज़े कोशिश ये करें कि सारा काम छोड़ दें और उनकी जरुवत की सभी चीज़े आप अपने हाथों से दें इससे ये होगा कि उनको आपकी मौजूदगी का सारा दिन एहसास रहेगा और आपका मुस्कुराता हुआ चेरा हमेशा उनके जहन में रहेगा और आपकी कमी को महसूस कराएगा और हाँ उनकी पसंद ना पसंद का हमेशा ध्यान रखें जैसे मान लिजे आपको कोई कलर बहुत पसंद है लेकिन आपके हजबन को नहीं पसंद है तो आप वो कलर उनके सार्थ में जादे समय ना पहने आप हमेशा ध्यान रखें जब भी उनके साथ जा रही हैं वैसे तयार हों जैसा वो चाहते हैं वही कलर पहने जो उनको पसंद है क्योंकि जब आप उनके पसंद के हिसाब से त्यार होंगी उनके पसंद का कलर पहने होंगी तो उनकी नजर कहीं जाएगी नहीं वो हमेशा आपको ही देखेंगे आपकी खुबसूर्ती को निहारते रहेंगे मैं यहाँ पर ये नहीं कहना चाह रही कि आप अपनी पसंद को बिलकुल त्याग दें आप अपनी पसंद से त्यार ना हो अपनी पसंद के कपड़े ना पहने पहनिये लेकिन तब पहनिये जब आप अकेले कहीं जा रही हैं अपनी friends के साथ कहीं जा रही हैं या घर पर अकेले हों आप तब अपने हिसाब से त्यार हो सकती हैं अपनी पसंद के color पहन सकती हैं आपने कहावत सुनी होगी पती के दिल का रास्ता पेड से होकर जाता है तो उनके पसंद के ना पसंद के खाने का हमेशा ध्यान रखें वो खाना बनाएं हमेशा जो उनको पसंद हो वही डेश बनाएं जो वो पसंद करती है लेकिन खाना बनाने के साथ साथ उसकी प्रेजेंटेशन बहुत माईने रखती है कई बार होता है खाना को टेस्टी तो होता है बट उसकी प्रिजेंटेशन ऐसी होती है दिल ही नहीं करता हमेशा प्रिजेंटेशन इस तरह की हो कि लगे वाओ क्या खाना है सबसे इंपोर्टेंट बात हमेशा इस बात का ध्यान रखें कभी भी उनके घर वालों की बुराईयां उनके सामने ना करें क्योंकि इससे पती आप से नाराज हो जाएंगे और वो पसंद ही नहीं करेंगे कि आप उनके सामने उनके घर वालों की बुराईयां करें अक्सर लेडिस की आदत होती है जैसे ही आप दोनों जन साथ बैठे आप शुरू हो गई आज मम्मी जी ने मुझसे ये कह दिया आज मम्मी ने ऐसे कहा आज मम्मी ने वैसे कहा आज दीडी ने ये कह दिया आज भीया ने ये कह दिया तो आपको हमेशा ध्यान रखना है, उनके सामने उनके घर वालों की बुराईयां नहीं करनी है, इससे आप दोनों के मन में मन मुटाव बढ़ेंगे, तकराव होंगे, तो यससे बचें, न है ऐसा कुछ भी जो तुझ से छुपाऊं, जीवन का हर सुख दुख तुझको ही ब प्यार का इजहार करने में शर्माए नहीं, अच्छा आप मुझे ये बताएं, आप लास्ट टाइम कब त्यार हुई थी, कहीं बाहर जाने के समय, या किसी पार्टी में जा रही हैं, आउटिंग पे जा रही हैं, तब तो आप त्यार होते ही हैं, लेकिन आप हमेशा सजी, सवरी, साफ सुतरी, अपने पती के सामने आएं, तो वो आपको देखकर खुशी महसूस करेंगे, अक्सर क्या होता है, कि हम जब शाम को पती घर बापस आते हैं, सारा दिन जो हम घर में कपड़े पैने होते हैं, वही कपड़े पैने, बिख्रे बाल, एवी उनके सामने आ तो क्या वो आपकी तरफ देखके खुश हो पाएंगे, नहीं होंगे, तो हमेशा मुस्कुराहट के साथ साफ सुतरे रहें, अपने बालों को अच्छे से समारें, सुन्दर तरीके से उनके सामने आएं, वो भी खुशी महसूस कर पाएंगे, प्यार की दो बातें कर पाएं आपके और आपके पती के बीच में हमेशा प्यार और विश्वास को कायम रखें, विश्वास बनाए रखें, प्यार को मजबूत रखें, इसी शुब कामना के साथ हैपी मेरिड लाइफ! अगर आप बहतर विवाहिक जीवन से जुड़े अन्य पहलों को जानना चाहते हैं, तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, और हाँ, अगर अपने किसी करीबी के विवाहिक जीवन को और अधिक सुन्दर बनाना चाहते हैं, तो मेरी इस वीडियो को शेयर करें! अगली वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों के बहतर भविशे के बारे में, उनके भविशे को बहतर कैसे बनाएं?